और मोसम कैसा है दर हिमाचल प्रदेश में आज बहुत अच्छा मोसम है बहुत ठंड भी नहीं है बहुत गर्मी भी नहीं है तो आप गुजराती में बोल दो जरा गुजराती बासियों को बता दो आज का हिमाचल का कैसा मोसम है आज माचल मैं बहु ठंडी पढ़ना थी लगती है ने बहु गर्मी पढ़ना थी लगती माजी जे सिरी कृष्ण कहां से वो आप हम गुजरात से हैं गुजरात से हैं और आज क्या तारीक है आज होस्त नमंबर दो हजार एकीस और आप कहां गुम रहे हो कौन सी जगह में मेकलोडगन कब आये थे आप दो दिन हुए आये और मोसम कैसा है तर हिमाचल प्रदेश में आज बहुत अच्छा मोसम है बहु ठंड भी नहीं है बहु गर्मी भी नहीं है तो आप गुजराती में बोल दो जरा गुजराती बासियों को पता दो आज का कब आये थे हिमाचल गुजराती में बोल दो आप हिमाचल पहली बार आये हूँ यह आपके साथ बोलने के आदा तो पहली बार आये हो हमाचल पहली बार आये हो हमाचल पहली वक्त आवी चो पहली बगता है कैसा लगा बहुत अच्छा लगता है बहुत अच्छा लगता है समच्छा है और कल कहां जाएंगे देवियों के दर्शन करोगे काले देवियों ना दर्शन करवा जैसू कोन कोन सी देवी तो ज्वाली का है और दूसरा तो याद नहीं है ना चामुंडा देवी, कागडा देवी, जौला देवी, किंतपूर्नी देवी, और बगला मुखी देवी का दर्शन करेंगे तो अच्छा मोसम है और आपका गुजरात में कैसा मोसम था गुजरात में भी ठंडी सरू था याती तो गुजरात के और यहां के मोसम में फर्क है कुछ यहां ज्यादा ठंडी लागे से अच्छा आपके साथ कि यह कौन है आपके साथ यह मेरी दोईत्री है यह क्या है दिक्री दिक्री ने दिक्री दिक्री ने दिक्री एंप अच् informing बेटी की बेटी की बेटी तो चाहिनको भी साथ लायो गुमाने है उसके साथ में लाइत Sw diss ठीक है आपका क्या नाम है? वहां से गुखराच पावनगर नान्नी के साथ गुम्रहों यहाँ कैसा है यहाँ का मवसा महें हमाचल का बहुत थंड है और आप के उधर कैसा है? वहां बहुत गर्मी होती है तो यह ठंड अच्छा लग रहा है हाँ क्या-क्या गुमोंगे इद स हिँआचल में कुछ पता नहीं है भी यद नहीं है कुछ ऱी को गुमाने लेकाए आ नठो ठीक है जैये श्रीक्रिस्ना जया श्रीक्रश्ना